हेलो दोस्तों, मेरा नाम नेहा है और आज मैं आपको कक्षा बारह विषय गणित अध्याय वन संबंध एवं फलन के बारे में बताऊँगी। आज के वीडियो पार्ट सेवन में हम जानेंगे। देखो, इससे पहले जो वीडियो थी हमने उसमें क्या पढ़ा था कि फलन क्या होते हैं और फलनों के प्रकार क्या होते हैं। तो उन्हीं प्रकारों को और अच्छे से जानने के लिए हम उन्हीं से संबंधित कुछ उदाहरणों को देखेंगे, जैसे उदाहरण 11, 12, 13 और 14। ये कुछ उदाहरण हैं जिनके द्वारा हम फलनों के प्रकारों को समझ सकते हैं। तो आज का वीडियो हम अपना प्रारंभ करते हैं। उदाहरण ग्यारह, ठीक है। देखो क्या है, हमें इसमें सिद्ध करना है कि कोई फलन है एफ एक्स, वो कैसे दे रखा है, एक्स स्क्वायर, ठीक है, एक्स स्क्वायर के रूप में दिया हुआ है। इसके द्वारा ये परिभाषित फलन है। और कैसे आर से आर में ये फलन कैसे परिभाषित किया गया है, आर से आर। आर मतलब कि वास्तविक संख्याओं का समुच्चय। तो वास्तविक संख्याओं के समुच्चय से वास्तविक संख्याओं के समुच्चय में ही फलन परिभाषित है। हमें ये सिद्ध करना है कि ना तो ये एकैकी है और ना ही ये आच्छादक है, ठीक है। तो इसको हम हल करेंगे कैसे, देखो क्योंकि हमें वास्तविक संख्याओं का समुच्चय दिया गया है तो वही हम क्या कर लेते हैं, एक वास्तविक संख्याओं का समुच्चय ले लेते हैं। इसी प्रकार क्योंकि इसका जो फलन, इस फलन को परिभाषित किया गया है वो भी वास्तविक संख्याओं में है, तो दोनों हमने वास्तविक संख्याओं के समुच्चय ले लिए। अब हमें क्या दिया गया है, फलन को एक्स स्क्वायर के रूप में परिभाषित किया गया है, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पर कोई भी, जैसे अगर मैंने रखा माइनस टू, तो माइनस टू का स्क्वायर क्या होगा, फोर होगा, तो हमें फोर मिल जा रहा है, ठीक है। इसी प्रकार जब मैं टू रखूँगी तो टू का भी स्क्वायर मुझे फोर मिलेगा, ठीक है। और अगर मैं यहाँ पर माइनस वन रख रही हूँ तो वन का स्क्वायर इज वन, और अगर प्लस में वन रखूँगी तो भी मुझे वन ही मिलेगा। तो क्या हो रहा है कि अगर मैं कोई भी आ, क्या रख रही हूँ, मान रख रही हूँ, तो दो अलग अलग मानों के लिए, जैसे एक ऋणात्मक संख्या में ले रही हूँ और एक धनात्मक संख्या में ले रही हूँ, उन दोनों के लिए हमें क्या मिल रहा है, अलग अलग दो अलग अलग मानों के लिए एक ही क्या मिल रहा है, हमें एक ही प्रतिबिंब मिल रहा है। तो क्योंकि दो अलग अलग मानों के लिए एक प्रतिबिंब है, हमारे पास क्या होता है एकीकी के लिए हमें क्या दिखाना होता है, हम ये दिखाते हैं कि अलग भिन्न भिन्न अवयवों के लिए भिन्न भिन्न ही प्रतिबिंब प्राप्त होते हैं, ठीक है। बट यहाँ पर क्या हो रहा है, दो भिन्न अवयवों के लिए एक प्रतिबिंब प्राप्त हो रहा है, तो ये क्या है, एकेकी नहीं है, ठीक है। ये एकेकी नहीं होगा क्योंकि माइनस वन और वन के लिए हमें एक ही प्रतिबिंब वन प्राप्त हो रहा है, और इसी प्रकार माइनस टू और टू के लिए हमें फोर प्राप्त हो रहा है, ठीक है।
अब अगर हम देखें आच्छादक के लिए, क्योंकि हमने एकेकी तो हमें पता चल गया कि नहीं है। आच्छादक हमें कैसे पता चलता है? क्योंकि देखो ये एक वास्तविक संख्याओं का समुच्चय है और क्योंकि हमें ऋणात्मक संख्या भी धनात्मक के रूप में मिल रही है तो कोई भी ऐसा हमारे पास ऐसा अवयव नहीं है जिसका प्रतिबिंब हमारा अगर धनात्मक हो, धनात्मक या ऋणात्मक कोई भी ऐसा अवयव नहीं है जिसके लिए हमें ऋणात्मक प्रतिबिंब प्राप्त हो। तो इसमें क्या है, कुछ अवयव ऐसे मिल जा रहे हैं जो किसी के प्रतिबिंब नहीं है, जिनका पूर्व प्रतिबिंब हमारे पास नहीं है। इससे क्या पता चल रहा है कि जो हमारी सहप्रांत है, ये मतलब ये जो है ये बड़ी है किससे, परिसर से, मतलब परिसर छोटी हो जा रही है सहप्रांत से। तो इसका मतलब क्या होगा कि ये क्या नहीं है, आच्छादक नहीं होगा। देखो पुनः सहप्रांत आर का अवयव माइनस दो प्राप्त आर के किसी भी अवयव एक्स का प्रतिबिंब नहीं है। माइनस दो, माइनस वन या कोई भी ऋणात्मक संख्या अगर हम ले रहे हैं तो उनके लिए वो किसी का भी प्रतिबिंब हमें नहीं मिल रहा है, इसलिए ये आच्छादक नहीं है। आगे बढ़ते हैं। आगे क्या है कि हमें ये सिद्ध करना है कि ये जो फलन हमें दिया गया है कहाँ से, हमें यहाँ पर प्राकृतिक संख्याओं से प्राकृतिक संख्याओं में ही इस फलन को परिभाषित किया गया है और हमें क्या सिद्ध करना है कि ये एकेकी और आच्छादक दोनों होते हैं। ठीक है, और इस फलन को किस प्रकार से परिभाषित किया गया है कि x प्लस वन, ठीक है, ये कब होता है जब यदि हमें x विषम दे रखा हो, और x माइनस वन ये कब है जब x हमारे पास सम हो। ठीक है, तो हम इसको कैसे परिभाषित, इसको सिद्ध करेंगे। देखो हमें दो समुच्चय दे रखे हैं जो प्राकृतिक संख्याओं से प्राकृतिक संख्याओं में उसमें फलन क्या किया गया है, परिभाषित किया गया है। ठीक है, तो हमने ये दो समुच्चय ले लिए जिसमें प्राकृतिक संख्याएं हैं। अब देखो अगर मैं कोई एक विषम संख्या ले रही हूँ, जैसे वन क्या है, एक विषम संख्या है, तो उसके लिए मुझे एक सम वैल्यू मिल रही है। ठीक है, वन के लिए मुझे टू मिल जा रहा है। इसी प्रकार अगर मैं टू रख रही हूँ तो मुझे थ्री मिल जाएगा। अगर मैं टू जैसे सम होता है तो टू के लिए मुझे माइनस वन मतलब वन मिल रहा है, जैसे टू के लिए मुझे वन मिल रहा है। अगर मैं थ्री रख रही हूँ तो मुझे फोर मिलेगा। ठीक है, तो थ्री से फोर में मैपिंग आ जाएगी। इसी प्रकार अगर मैं यहाँ पर फोर रख रही हूँ तो फोर क्या है, सम संख्या है, तो फोर के लिए मुझे थ्री मिल रहा है, तो प्रतिबिंब यहाँ पर थ्री आ गया। तो क्या हो रहा है कि सम के लिए हमें विषम संख्या मिल रही है प्रतिबिंब, और विषम के लिए हमें सम प्रतिबिंब मिल रहा है। तो इससे क्या होगा कि एक भिन्न भिन्न अवयव के लिए हमें भिन्न भिन्न ही प्रतिबिंब प्राप्त हो रहे हैं। तो इससे क्या होगा कि हमें ये पता चल रहा है कि ये क्या है, एक एकेकी फलन है, क्योंकि भिन्न अवयव के लिए भिन्न प्रतिबिंब प्राप्त हो रहे हैं। इसको हम इस प्रकार से भी समझ सकते हैं। देखो यहाँ पर भी हम देख रहे थे ना कि वन के लिए टू मिला, टू के लिए वन मिला, थ्री के लिए फोर मिल रहा है, फोर के लिए थ्री मिल रहा है, फाइव के लिए सिक्स, सिक्स के लिए फाइव, ठीक है। तो अगर हम इसको इस तरीके से भी समझ सकते हैं कि हमने दो अवयव ले लिए एक्स वन और एक्स टू, ठीक है, और इसको हमने इक्वल दिखाया। यदि एक्स वन विषम है और एक्स टू सम है, हमने दो अलग अलग ले लिया, और इसमें किस तरीके से विषम संख्या के लिए एक्स वन प्लस वन है और सम संख्या के लिए एक्स टू माइनस वन है, ठीक है। तो इसको अगर मैं सॉल्व कर रही हूँ तो x two minus x one equal to two आ रहा है, ठीक है, जो असंभव है। क्यों? क्योंकि एक्स वन के सम तथा एक्स टू के विषम होने की संभावना ही नहीं है, क्योंकि यहाँ पर दो वैल्यू मिल रही है तो एक सम है और एक विषम है, या तो हमें सम ही मिल, क्योंकि देखो अगर हम सम के लिए प्रतिबिंब ढूंढ रहे थे तो हमें विषम, सम वैल्यू के लिए हमें सम मान रखने पर विषम प्रतिबिंब मिल रहा है और विषम के लिए सम मिल रहा है, तो ये तो संभव ही नहीं हो पा रहा है। या तो हमें, हमारे पास ऐसा होना चाहिए कि दोनों ही विषम हो या फिर दोनों ही सम हो, तभी ये संभव है, अदरवाइज ये हमारे पास क्या है, संभव ही नहीं हो पा रहा है, ठीक है। क्यों अ, अब हम क्या कर लेते हैं, मान लेते हैं कि ये दोनों सम है, ठीक है, या अ, अभी हमने यहाँ पर विषम माना कि एक्स वन एक्स टू दोनों विषम है, तो दोनों अगर विषम हो रहे हैं तो क्या हो रहा है, x one plus one equal to x one x two plus one, क्या आ गया, एक्स वन बराबर एक्स टू, ठीक है। मतलब एकेकी की जो हमारी कंडीशन होती है जिसमें हम आ, ये दिखाते हैं कि ये क्या है, एकेकी है, ठीक है, ये उस, उसके अनुसार हमें प्राप्त हो रहा है, तो ये एकेकी होगा जब दोनों विषम हो रहे। अब देखो यहाँ पर जब हमने देखा था कि जब हम एक सम और एक विषम ले रहे थे तो हमें ये इक्वल प्राप्त नहीं हुए, इसका मतलब क्या है कि दो भिन्न भिन्न के लिए एक प्रतिबिंब हमें मिल रहा है, जो कि असंभव है। और एकेकी में अगर हम दोनों विषम ले रहे हैं तो हमें क्या मिल रहा है, एक ही प्रतिबिंब प्राप्त हो रहा है। इसी प्रकार जब हम दोनों सम ले रहे हैं तब भी हमें बराबर मिल रहे हैं एक्स वन एक्स टू, तो मतलब एफ क्या हो रहा है, एकेकी फलन है। इसी प्रकार अगर मैं देखूं कि देखो यहाँ पर हमने देखा था कि ये जितने भी प्रतिबिंब बन रहे हैं यहाँ पर क्या है कि सबके लिए कोई ना कोई प्रतिबिंब हमें प्राप्त हो रहा है हर एक अवयव के लिए, मतलब जो हमारा ये वाई होता है, मतलब सहप्रांत जो होता है, इसमें सारे अवयवों का पूर्व प्रतिबिंब हमारे पास है, मतलब इसके सारे अवयव किसी ना किसी का एक प्रतिबिंब बन पा रहे हैं, ठीक है। तो इससे हमें क्या मिल जा रहा है कि जो परिसर है वो सहप्रांत के बराबर हो जा रही है। और हमारे पास ये कब होता है, जब परिसर सहप्रांत के बराबर हो जाती है तो हमें क्या प्राप्त हो जाता है कि वो आच्छादक है। तो यहाँ पर भी यही बताया गया है कि सहप्रांत एन की कोई भी विषम संख्या अगर हम ले रहे हैं तो उसके लिए हमें क्या मिल रहा है, हम उसमें एक जोड़ देते हैं। तो n की संख्या टू आर प्लस टू का प्रतिबिंब है और सहप्रांत n का कोई भी सम संख्या टू आर एन की संख्या टू आर माइनस वन का प्रतिबिंब है, तो ये क्या है, आच्छादक है, ठीक है। अब देखो यहाँ पर हम ले लेते हैं एक और प्रश्न ले लेते हैं। इस प्रश्न में क्या हो रहा है कि सिद्ध कीजिए कि हमें ये पहले से गिवन है कि ये आच्छादक फलन है, ठीक है। इस आच्छादक फलन के लिए हमें ये दिखाना है कि सदैव एकेकी होता है, ठीक है। तो हमने मान लिया कि एफ, देखो हमें ये दिया हुआ है कि आच्छादक है और हमें एकेकी क्या करना है, सिद्ध करना है, तो हम इसका उल्टा लेके चल लेते हैं कि एकेकी नहीं है, ठीक है। इसका कंट्राडिक्ट लेके हम इसको सिद्ध करते हैं, ठीक है। इसका उल्टा लेकर चले कि एकेकी नहीं है, अतः इसके प्रांत, देखो जब एकेकी नहीं है इसका मतलब देख, अगर हम इस आरेख द्वारा समझे तो इसमें क्या होता है कि जब वो एकेकी नहीं होता तो कोई दो अवयवों का की एक प्रतिबिंब होता है, है ना। तो यहाँ पर क्या है, वन और टू का एक ही प्रतिबिंब हमें वन प्राप्त हो रहा है और थ्री का टू प्राप्त हो रहा है, मतलब थ्री किसी का प्रतिबिंब नहीं है। अब देखो ये कब हो रहा है, जब हमारे पास ये फलन एकेकी नहीं है। अगर वो एकेकी नहीं है तो इससे क्या सिद्ध हो रहा है कि ये ऑन टू भी, मतलब कि ये आच्छादक भी नहीं है। आच्छादक कब होता है, जब ये हमारे पास जितने भी अवयव हमारे पास बी में होते हैं ये भी किसी ना किसी अवयव के प्रतिबिंब हो, बट यहाँ पर तो थ्री किसी का प्रतिबिंब नहीं है, तो ये क्या है, अगर ये एकेकी नहीं है तो ये ऑन टू भी मतलब आच्छादक भी नहीं है। बट हमें तो क्या गिवन था क्वेश्चन में, हमें ये दिया गया था कि आच्छादक फलन है। तो अगर मैं आच्छादक ले रही हूँ, आच्छादक मतलब कि ये किसी ना किसी का प्रतिबिंब अवश्य होगा, ठीक है। तो अगर मैं ले रही हूँ तो ये देखो यहाँ पर ये सब एक किसी ना किसी के प्रतिबिंब बन रहे हैं, तो ये क्या हो रहा है यहाँ, और प्रत्येक भिन्न अवयव का भिन्न ही प्रतिबिंब प्राप्त हो रहा है, तो आच्छादक, अगर हमारे पास कोई फलन आच्छादक है तो वो एकेकी भी होता है, ठीक है। इसको हम ऐसे भी समझ सकते हैं कि इसके प्रांत में कम से कम दो अवयव मान लिए हमने, एक और दो, जैसे ये लिया था हमने कि इसका एक ही इनका अस्तित्व है और उसके लिए समान प्रतिबिंब है, ठीक है, वन हमारा समान प्रतिबिंब आ रहा था, ठीक है। अब देखो आगे क्या है, आ, आगे क्या था, साथ ही एफ के अंतर्गत थ्री का प्रतिबिंब केवल एक ही अवयव है, ठीक है, थ्री का एक ही मिल रहा है, तो परिसर में सहप्रांत वन टू थ्री के अधिकतम दो ही अवयव हो सकते हैं। मतलब जब हमारे प्रतिबिंब क्या हो रहे हैं, हमें दो का तो एक ही प्रतिबिंब मिल गया और तीसरे का एक प्रतिबिंब मिल गया, तो एक तो खाली हो रहा है, ठीक है, तो इसका मतलब ये आच्छादक नहीं है, ठीक है। ये विरोधा जो कि हम क्या लेके चले थे कि ये एक एक ही नहीं है, ठीक है, तो ये क्या हो रहा है, विरोधार्थी हो रहा है, मतलब ये इसको विरोध कर रहा है। अच्छा, तो इससे क्या सिद्ध हो जाता है कि एफ को एक एक ही होना ही चाहिए। ये कब, अगर वो आच्छादक है तो वो एक एक ही भी होगा, ठीक है, अगर वो आच्छादक नहीं है तो वो एक एक ही भी जरूरी नहीं है कि वो होगा, ठीक है। बट अगर ऐसा हो रहा है कि एक एक ही नहीं है तो वो आच्छादक भी नहीं होता है, बट यहाँ पर आच्छादक दिया गया है तो इसलिए एक ही भी होगा। आगे बढ़ते हैं, हमें यहाँ पर क्या दिया गया है कि आ, सिद्ध करना है, एक फलन है, यहाँ पर हमें एकेकी दिया हुआ है कि ये फलन एकेकी है और हमें क्या सिद्ध करना है कि ये फलन आच्छादक भी होगा, ठीक है। तो हमने क्या करा, एफ ले लिया, ठीक है, ये जो फलन है ये एकेकी है। देखो यहाँ पर समझते हैं, हमें एकेकी दिया है मतलब एक भिन्न अवयव का एक भिन्न प्रतिबिंब हमें प्राप्त हो रहा है। और क्योंकि इससे हमें ये पता चला, देखो यहाँ पर सबके भिन्न भिन्न प्रतिबिंब हैं और जो हमारा वाई होता है मतलब जो हमारा सहप्रांत है उसमें प्रत्येक अवयव किसी ना किसी अवयव के प्रतिबिंब है, मतलब इसमें कोई भी अवयव खाली नहीं है, सब किसी ना किसी के प्रति, प्रतिबिंब बन रहे हैं। तो इससे क्या सिद्ध हो जा रहा है कि सहप्रांत जो है वो हमारे परिसर के बराबर आ रहा है, और परिसर और सहप्रांत अगर बराबर होते हैं तो वो आच्छादक हो जाता है। तो इससे क्या पता चल रहा है कि अगर फलन एकेकी है तो वो आच्छादक भी होगा। जो कि एफ एकेकी है इसलिए वन वन टू थ्री के तीन अवयव एफ के अंतर्गत सहप्रांत वन टू थ्री के अंतर्गत सहप्रांत जो हमारा आ रहा है उसके तीन अलग अलग अवयव से क्रमशः संबंधित होंगे, अतः एफ आच्छादक भी होगा। ठीक है, अगले भाग में हम पढ़ेंगे कि फलनों का संयोजन क्या होता है, उनसे संबंधित कुछ उदाहरण। ठीक है, तो आज का वीडियो हमारा यहीं पर समाप्त होता है। धन्यवाद।